तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number eight introduction to trigonometry की एक्सरसाइज 8.3 का इंट्रोडक्शन। तो इसके इंट्रोडक्शन में हमें क्या पढ़नी है, हमारे पास है तीन आइडेंटिटीज, वो आइडेंटिटीज आपको पढ़नी है। वो आइडेंटिटीज कैसे बनी है, उनको याद रखने की क्या ट्रिक है, वो सब चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो हमारे पास जो तीन आइडेंटिटीज हैं वो क्या हैं। पहली आइडेंटिटी है कि sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है, वन। ये कैसे बनी है इसका प्रूफ देखेंगे हम। दूसरी one plus tan square theta equal to होता है सेक स्क्वायर थीटा। और तीसरी आइडेंटिटी होती है cot square theta plus one equal to cosec square theta. इन तीनों आइडेंटिटीज की हेल्प हमें लेनी होगी जब हम एक्सरसाइज 8.3 सॉल्व करेंगे। इन आइडेंटिटीज के बिना वो क्वेश्चन सॉल्व होंगे ही नहीं। तो जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास राइट ट्राइंगल दे रखा है, इसमें ये एंगल 90 डिग्री का हो गया और यहाँ पर मैंने मान लिया क्या एंगल, थीटा एंगल, जिस एंगल के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। ठीक है, तो आपको पता होगा कि थीटा के जो सामने वाली साइड होती है, जैसे ये थीटा है तो इसके सामने वाली साइड जो कि बीसी है उसको हम क्या कहते हैं, वो हो गया अपना परपेंडिकुलर। तो इसको हमने परपेंडिकुलर लिख दिया। 90 डिग्री के जो सामने वाली साइड होती है उसको क्या कहते हैं हम, हाइपोटेनियस। ठीक है, और ये वाली जो साइड है इसको हम क्या कहते हैं, ये हो गया अपना बेस, जो कि इस थीटा से एडजेसेंट साइड होती है, या फिर परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस के अलावा जो चीज बची उसको हम क्या कहते हैं, बेस। तो अब आपको ये ये जो हमारे पास जितनी भी वो दे रखी है आइडेंटिटी, इसको कैसे प्रूव करोगे, उसके लिए सिंपल इसके अंदर पहले आप लगाओगे पाइथागोरस थ्योरम। तो मैं आपको बता रहा हूँ इनके प्रूफ्स जो हैं। तो हमारे पास जो ट्राइंगल दे रखा है उस ट्राइंगल का नाम क्या है, उस ट्राइंगल का नाम जैसे हमने दे रखा है ए बी सी, और इसके अंदर हम क्या लगा रहे हैं, पाइथागोरस थ्योरम। तो आप लिखोगे बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ये चीज आप पढ़ चुके हो, वो होती है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर और फिर प्लस में बेस का स्क्वायर। ठीक है, ये तो हम छोटी क्लासेस से पढ़ते आए। तो अब यहाँ पर हाइपोटेनियस का नाम क्या है, हाइपोटेनियस है ए सी, तो यहाँ पर आपने ए सी का स्क्वायर। परपेंडिकुलर कौन सी है, वो है बी सी, तो यहाँ पर बी सी का स्क्वायर, और बेस क्या है यहाँ पर ए बी, ए बी का स्क्वायर। अब आपको क्या करना है कि आपके सामने जो ये एक इक्वेशन बन के आई है पाइथागोरस थ्योरम से, इसको आप पहले एक बार पूरी की पूरी इक्वेशन को हाइपोटेनियस से डिवाइड करोगे, मींस ए सी से। एक बार पूरी की पूरी इक्वेशन को परपेंडिकुलर से डिवाइड करोगे और एक बार बेस से डिवाइड करोगे। जैसे अगर मान लीजिए आपने हाइपोटेनियस के स्क्वायर से डिवाइड किया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ए सी, यहाँ पर भी ए सी आ जाएगा इसके अपॉन में, इसके अपॉन में भी ए सी, तो वहां से साइड्स के रेशो बन जाएंगे। और साइड्स के रेशो ही तो होते हैं ये sine, cos, tan, sec, cot और कॉसेक जो होते हैं।
कैसे पढ़े हैं ये हमने? हमने पढ़ रखा है कि पी बी पी अपॉन में एच एच बी, मतलब पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, या फिर प्यारे बेटा पप्पू हौले हौले बोल और फिर सोना चांदी तोल। मतलब यहाँ पर क्या होता है साइन थीटा, इधर होता है कॉस थीटा, यहाँ पर क्या होता है टेन थीटा। साइन का रेसिप्रोकल क्या होता है कॉसेक, और कॉस का रेसिप्रोकल क्या होता है सेक, और टेन का रेसिप्रोकल क्या होता है कॉट। ये सब चीज़ें हमने 8.1 के इंट्रोडक्शन में कर रखी हैं। तो अब एक एक करके हम तीनों आइडेंटिटीज को बनाते हैं। तो पहले मान लीजिए आपने डिवाइड करा इस वाली इक्वेशन को किससे, ए सी स्क्वायर से। तो हम लिखते हैं divide the equation by A C square. तो इस वाली इक्वेशन में ए सी स्क्वायर के अपॉन में क्या आ गया A C square, B C square के अपॉन में क्या आ गया ए सी स्क्वायर, और ए बी स्क्वायर के अपॉन में भी क्या आ गया ए सी स्क्वायर। ठीक है, तो अब यहाँ पर ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये दोनों कैंसिल आउट होकर क्या बचा, वन बचा। जैसे ऐसे होता ना कि थ्री अपॉन थ्री तो थ्री से थ्री कट जाता, वन बार कटता, तो ऐसी ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर कितने बार कट गया, वन बार। अब यहाँ पर बचा क्या, बी सी अपॉन ए सी का स्क्वायर, होल पर लगा लेते हैं स्क्वायर क्योंकि दोनों पे स्क्वायर है, और फिर यहाँ पर A B upon A C का भी होल स्क्वायर। और अब आपको क्या करना है, अब आपको देखना है कि बी सी और ए सी जो हैं ये दोनों कौन कौन सी साइड हैं और इन दोनों का जो रेशो है वो हमें कौन सा रेशो देगा। तो देखो बी सी क्या है अपने लिए, बी सी हो गई अपने लिए क्या, परपेंडिकुलर, तो ये तो है अपना परपेंडिकुलर, और ए सी क्या है, ए सी है अपनी हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का रेशो किसमें होता है, साइन में। इसका मतलब ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, साइन थीटा लिखा हुआ है। उसके बाद A B upon A C है, तो ए बी क्या दे रखा है अपना, ए बी है बेस और ए सी क्या है, ए सी है अपनी हाइपोटेनियस। तो बेस और हाइपोटेनियस का रेशो किसमें होता है, कॉस में। तो इसका मतलब इस बी सी अपॉन ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा, और A B upon A C को क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये आ गया one equal to sine square theta plus cos square theta. और यही अपनी क्या थी, पहली वाली जो आइडेंटिटी है वो थी। ठीक है, पहली आइडेंटिटी में क्या था कि साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, वन। और यही चीज हमने यहाँ पर लेकर आए कि sine square theta plus cos square theta equal to कितना है, वन। तो जैसे आपने इस इक्वेशन को ए सी स्क्वायर से डिवाइड किया है, एक बार हम बी सी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे और फिर उसके बाद ए बी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। तो देखो अब हम डिवाइड कर रहे हैं किससे, बी सी स्क्वायर से। अब हम डिवाइड कर देते हैं। तो अब हम लिखते हैं कि divide the equation by B C square. तो ये वाली जो इक्वेशन अपने पास दे रखी थी ए सी स्क्वायर के अपॉन में क्या आ जाएगा, B C square, B C square के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, बी सी स्क्वायर, और ए बी स्क्वायर के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, बी सी स्क्वायर। ठीक है, अब A C square upon B C square मतलब इसको हम लिख सकते हैं ए सी अपॉन बी सी का होल स्क्वायर। यहाँ बी सी स्क्वायर से बी सी स्क्वायर कैंसिल हो गया तो कितना आया, वन। जैसे यहाँ A C square A C square cut के क्या आया था, वन आया था। और ऐसे यहाँ पर ये A B upon B C का होल स्क्वायर। अब आपको देखना है ए सी और बी सी का जो रिलेशन है ये क्या रिलेशन होता है, ये जितने भी हमारे पास रेशो होते हैं। तो ए सी क्या दे रखी है अपने को, ए सी है अपनी हाइपोटेनियस, ए सी क्या है, ए सी हो गई हाइपोटेनियस। और बी सी क्या है, बी सी है यहाँ से यहाँ तक क्या, परपेंडिकुलर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये हो गया परपेंडिकुलर। ऐसे यहाँ पर ए बी क्या दे रखा है, ए बी है अपना बेस और बी सी क्या है, बी सी है अपना परपेंडिकुलर। ठीक है, ये क्या है, ये है परपेंडिकुलर। तो अब आपको ये चीज देनी देखनी है कि एच अपॉन पी मतलब हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर किसमें होता है। तो देखो हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, नीचे की तरफ से देख रहे हैं ना, तो यही वाला बैठ रहा है, हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, ये किसमें होता है, ये होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ये कॉसेक थीटा होता है। देखो यहाँ पर भी मैंने आपको ये चीज बता रखी है कि कॉसेक क्या होता है, हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। ये 8.1 का इंट्रोडक्शन है, अगर आप पीछे से देखते हुए आ रहे होगे तो बिल्कुल आपको हर चीज बिल्कुल इजीली समझ में आ रही होगी। हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर को हम लिख लेते हैं कॉसेक स्क्वायर थीटा और इक्वल टू में one plus B upon P. तो बी अपॉन पी देखो यहाँ पर नीचे की तरफ से देखना है क्योंकि बी अपॉन पी इसी में बैठेगा, तो वो क्या हो गया हमारा कॉट होता है। नीचे की तरफ से हम देखेंगे बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो ये हमारा होता है cot square theta, base upon perpendicular is cot theta. तो ये हो गया अपना कॉट स्क्वायर थीटा। तो ये अपनी आइडेंटिटी बन गई दूसरी, जो कि हमने यहाँ पर कौन से नंबर पर लिख रखी है, तीसरे नंबर पर, कि cosec square theta equal to क्या होता है, one plus cot square theta. ठीक है, यही चीज तो लिख रहे हैं यहाँ पर भी, बस ये वाली जो चीज है ये इधर लिख रही है, ये इधर लिख रही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब उसके बाद आता है थर्ड अपना, एक बार हमने ए सी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, एक बार हमने बी सी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, इस बार हम किससे डिवाइड करेंगे, ए बी स्क्वायर से, और एक तीसरी आइडेंटिटी हम वहां से बनाएंगे। तो यहां पर आप लिखोगे कि हम डिवाइड कर रहे हैं, divide the equation by A B square. तो इस इक्वेशन को लिखोगे पहले A C square equal to B C square plus A B square, और हर किसी के अपॉन में क्या ले लेंगे, ए बी स्क्वायर, यहाँ पर भी ए बी स्क्वायर और यहाँ पर भी ए बी स्क्वायर। तो अब A C upon A B का होल स्क्वायर हो गया ये तो, तो इसको हमने लिख लिया A C upon A B का होल स्क्वायर। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा B C upon A B का होल स्क्वायर। होल स्क्वायर मतलब ये इस पर भी है, इस पर भी है, और ए बी स्क्वायर से ए बी स्क्वायर को हम कैंसिल आउट कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, वन आ जाएगा। अब आपको देखना है कि ए सी क्या है और ए बी क्या है। तो ए सी है अपनी यहाँ से यहाँ तक हाइपोटेनियस, तो ये हो गई हाइपोटेनियस, और ए बी क्या है, ए बी है अपना बेस, तो ये हो गया बेस, ठीक है। उसके बाद B C upon A B, तो बी सी क्या है यहाँ से यहाँ तक परपेंडिकुलर, तो ये क्या हो गई परपेंडिकुलर, और ए बी क्या हो गया, ए बी हो गया अपना बेस। तो आपको देखना है एच अपॉन बी, तो एच अपॉन बी यहाँ पर बैठेगा, नीचे की तरफ से जब हम देखेंगे एच अपॉन बी का मतलब है हाइपोटेनियस अपॉन बेस, और हाइपोटेनियस अपॉन बेस क्या होता है, हाइपोटेनियस अपॉन बेस होता है सेक। तो इसकी जगह पर आप क्या लिख लोगे, देखो यहाँ से भी देख रहे हो हाइपोटेनियस अपॉन बेस सेक ही तो बैठ रहा है, नीचे से देखना है, तो ये हो गया सेक स्क्वायर थीटा। उसके बाद perpendicular upon base P upon B, ये रहा P upon B, perpendicular upon base किस में होता है, टेन में, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा इक्वल टू में इसके टेन स्क्वायर थीटा और फिर प्लस में वन। परपेंडिकुलर अपॉन बेस अपना होता है कितना, टेन, ठीक है। ये चीज आपने देख ली यहाँ पर। तो ये अपनी बन गई कौन सी आइडेंटिटी, थर्ड नंबर की, जिसका फॉर्मूला क्या है या आइडेंटिटी क्या है, sec square theta equal to tan square theta plus one. बस ये क्या है, इसमें सेक स्क्वायर थीटा इधर लिख रहा है और tan square theta plus one इधर लिख रहे हैं, इसमें सेक स्क्वायर थीटा इधर है और one plus tan square theta इधर लिख रहा है। प्लस में आगे पीछे लिखने से कोई दिक्कत नहीं है। देखो इक्वल टू के एक तरफ सेक आना चाहिए, एक तरफ सेक ही है, इतना तो आप जानते ही होगे टेंथ क्लास में तो बेसिक सी चीज़ है बिल्कुल। तो ये हो गई आपकी नहीं, जो तीन आइडेंटिटीज मेन हमको यूज़ करनी है इस एक्सरसाइज के अंदर, और इन्हीं तीन आइडेंटिटीज को हम अलग अलग तरीके से यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे और इन तीनों आइडेंटिटीज में क्या क्या लिमिट्स हैं कि हम कौन सा एंगल नहीं ले सकते, ये भी चीज़ मैं आपको बताए दे रहा हूँ, क्योंकि सब चीज़ अगर हम पहली बार पढ़ रहे हैं तो पूरा डिटेल में पढ़ लेते हैं। उसके बाद तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये तीनों आइडेंटिटीज आप याद कैसे रख सकते हो। इसकी एक ट्रिक है सिंपल, आपको इतना लंबा करके देखने की जरूरत नहीं है बार बार। जैसे ये तीनों आइडेंटिटीज हैं, इनको हम और किस किस तरीके से यूज करेंगे क्वेश्चंस के अंदर। जैसे ये दे रखा है sine square theta plus cos square theta equal to one, जो हमारी ये वाली आइडेंटिटी है ना, ये वाली, इसको हम कैसे और यूज करेंगे क्वेश्चंस के अंदर। तो देखो कई बार क्या होगा कि हमें ये जो कॉस स्क्वायर थीटा है इसको इधर भेजना पड़ेगा, तो वहाँ से आप दो तरीके से यूज़ करोगे इसे कि साइन स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, ये कॉस स्क्वायर थीटा अगर इधर आ गया तो ये हो जाएगा one minus cos square theta. ठीक है, तो कई बार आपको आइडेंटिटी ऐसे भी यूज़ करनी पड़ सकती है, या फिर जैसे इधर हमने कॉस स्क्वायर थीटा को भेजा है, हो सकता है साइन स्क्वायर थीटा को इधर भेजना पड़े हमें, तो वो क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा। तो cos square theta equal to क्या हो जाएगा, one minus sine square theta. ये दोनों भी तरीके हैं इसी आइडेंटिटी को यूज करने के। तो ऐसे ही इसके अंदर है, पहले हम क्या करते हैं, पहले एक बार हम टेन स्क्वायर थीटा को भी इधर भेज सकते हैं, तो कई बार आपको वन की जगह भी रखना पड़ सकता है क्या, sec square theta minus tan square theta. ये टेन स्क्वायर थीटा इधर प्लस का था, इधर आकर कैसा हो गया, माइनस का। या फिर ऐसा हो सकता है आपको वन इधर भेजना पड़ जाए, तो वहाँ पर आप क्या लिखोगे कि tan square theta equal to क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा, और ये वन प्लस का इधर आकर कैसा हो जाएगा, माइनस का। सेम काम हम इसमें भी कर सकते हैं दो तरीके से, और हम इस आइडेंटिटी को यूज कर सकते हैं, इस वन को भी इधर भेज सकते हैं, कॉट स्क्वायर थीटा को भी। तो मान लीजिए अगर आपने कॉट स्क्वायर थीटा इधर ही रहने दिया तो ये प्लस का वन इधर आकर कैसा हो जाएगा, माइनस का वन, तो cosec square theta minus one, ये भी हम यूज कर सकते हैं। या फिर इसको इधर भेज देंगे तो वन की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, cosec square theta minus cot square theta. ये प्लस का कॉट स्क्वायर थीटा इधर आकर कैसा हो गया, माइनस का। इस तरीके से भी हम इन्हीं तीन आइडेंटिटीज को यूज करेंगे। तो ठीक है, ये चीज आप समझ गए। अब बात आती है कि इसमें हम एंगल, ये जो हमें थीटा दे रखा है, ये एंगल कौन-कौन से हम ले सकते हैं, क्योंकि इस बार देखो आपके एक एक नंबर के भी क्वेश्चन आएँगे, तो उसमें इन दोनों की दोनों आइडेंटिटीज जो हैं, ये वाली जो आइडेंटिटी है one plus tan square theta equal to sec square theta, इसमें हम थीटा कहाँ से कहाँ तक ले सकते हैं, और ऐसे यहाँ पर cot square theta plus one equal to cosec square theta, इसमें हम थीटा क्या क्या ले सकते हैं। थीटा मतलब जो भी एंगल है वो चीज़ भी आप समझ लो, क्योंकि उसके ऊपर भी क्वेश्चन बन सकते हैं। अब जैसे ये पहली आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta equal to one, तो यहाँ पर थीटा क्या है, थीटा कोई एंगल है, तो मान लीजिए अगर आपने यहाँ पर लिया थर्टी डिग्री एंगल, और तो यहाँ पर भी आप कितने डिग्री का एंगल लोगे, थर्टी डिग्री, मतलब साइन स्क्वायर थर्टी और कॉस स्क्वायर थर्टी की वैल्यूज को अगर हम पुट करके सॉल्व करेंगे तो वो कितना आएगा, वन। मान लीजिए आपने दोनों जगह पर सिक्सटी ले लिया, तो sine square sixty plus cos square sixty की वैल्यू भी कितनी आएगी, वन। तो यहाँ पर हम थीटा क्या क्या चीज़ ले सकते हैं, तो देखो ये वाली जो बात है ना, sine square theta plus cos square theta equal to one, यहाँ पर हम जीरो से और नाइन्टी के बीच का कोई भी एंगल ले सकते हैं, जीरो भी ले सकते हैं और नाइन्टी भी ले सकते हैं। तो ये वाली जो इक्वेशन है ये हर एक एंगल के लिए ट्रू होगी, तो आप लिखोगे true for all थीटा, और वो थीटा किस तरीके का होना चाहिए, सच that वो थीटा हमारा 90 भी हो सकता है, 0 भी, और या फिर उनके बीच का भी। तो और हमारे पास जो वैल्यू है हम तो उन्हीं के हिसाब से अगर देखें तो 30, 45, 60 हर किसी पे ट्रू होती है ये बात। तो थीटा जो है वो 0 के इक्वल भी हो सकता है, ये यहाँ पर हो गया इक्वल का साइन, और ये किसका साइन हो गया, ये ग्रेटर का, मतलब 0 से बड़ा भी हो सकता है, और 90 के इक्वल भी हो सकता है, ये ऐसे करके क्या हो गया, ये इक्वल का साइन, और 90 से हमेशा क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, तब इस इक्वेशन को हम यूज कर सकते हैं। ये तो बात हो गई इस वाली इक्वेशन की, लेकिन इस वाली इक्वेशन में क्या हम एंगल नहीं ले सकते, वो चीज़ ध्यान से देख लेना। तो ये ट्रू होगी हर चीज़ के लिए बात, लेकिन एक एंगल ऐसा है 90 डिग्री, 90 डिग्री नहीं ले सकते हम इस वाली आइडेंटिटी के अंदर। यहाँ पर जो थीटा है अगर आपने 90 ले लिया तो tan 90 की वैल्यू नॉट डिफाइन होती है, और सेक 90 की वैल्यू भी क्या होती है, नॉट डिफाइन। देखो जैसे यहाँ पर हमने यहाँ पर ये जो थीटा लिया है, ये थीटा 0 से 90 का कहीं भी ले सकते हैं हम, हर किसी पे के लिए हमारे पास जो वैल्यू है वो डिफाइन है, हमारे पास वैल्यूज हैं। लेकिन जब हम इस वाली आइडेंटिटी में जा रहे हैं तो यहाँ पर अगर आपने मान लीजिए थीटा जो है वो 90 के इक्वल भी मान लिया, तो tan 90 कितना होता है, tan 90 तो नॉट डिफाइन है, डिफाइन ही नहीं है उसकी वैल्यू। और सेक स्क्वायर 30 में जब आप सेक की जगह भी 90 रखोगे तो सेक 90 भी कितना होता है, वो भी नॉट डिफाइन होता है। तो ये वाली आइडेंटिटी ट्रू किसके लिए नहीं है, जब एंगल कितने डिग्री का हो, 90 डिग्री का, मतलब ये थीटा हम 90 नहीं ले सकते। तो आप इसके लिए लिखोगे कि ये true for all theta such that वो थीटा जो है वो कहाँ से कहाँ तक का होना चाहिए, सच दैट ये थीटा जो है ये हमारा ज़ीरो भी हो सकता है, ज़ीरो से बड़ा भी हो सकता है, लेकिन 90 से अपना हमेशा कैसा होना चाहिए, छोटा। 90 के यहाँ पर इक्वल टू का साइन मत लगा देना जैसा यहाँ पर लगाया है। तो ज़ीरो से बड़ी वैल्यूज पर तो ये चीज़ सही है, ये वाली आइडेंटिटी, और लेकिन 90 से छोटे होने चाहिए, 90 नहीं ले सकते। मेन चीज़ है 90 अगर हमने ले लिया तो क्या हो जाएगी, इक्वेशन नॉट डिफाइन हो जाएगी। इसी तरीके से आता है अपनी ये वाली आइडेंटिटी। तो इस वाली आइडेंटिटी के लिए आप क्या लिखोगे कि ये भी ट्रू फॉर ऑल है, true for all theta such that इसके अंदर हम थीटा कहाँ से कहाँ तक का ले सकते हैं और कहाँ से कहाँ तक का नहीं ले सकते, ये चीज़ भी ध्यान से देखो। इसे लिखने से पहले देखो मैं आपको दिखाता हूँ कॉट और कॉसेक की जो वैल्यू है वो किस पर नॉट डिफाइन है। ये कॉसेक है, ये कॉट है, ये किस पर नॉट डिफाइन है, जीरो डिग्री पर नॉट डिफाइन होती है कॉसेक की और कॉट की दोनों की वैल्यू। तो इसका मतलब यहाँ पर जो ये थीटा है ये हम क्या नहीं ले सकते, ये हम जीरो नहीं ले सकते। तो यहाँ पर आप क्या क्या ले सकते हो, थीटा जीरो से तो क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, लेकिन 90 से कैसा होना चाहिए, वो छोटा होना चाहिए, और सॉरी 90 के इक्वल भी हो सकता है, लेकिन जीरो नहीं ले सकते, ये चीज याद रखना, ठीक है। क्योंकि अगर हमने जीरो ले लिया तो जीरो पर क्या दिक्कत है, वो नॉट डिफाइन हो जाएगी बात। इस बात को चाहो तो आप लिख भी लो, इसमें लिख देते हैं जैसे हम कि because टेन अगर हमने 90 डिग्री के इक्वल ले लिया, जो कि हमने यहाँ पर नहीं लगाया है, तो यहाँ पर टेन 90 हो या फिर सेक 90 हो, वो दोनों ही क्या होते हैं, नॉट डिफाइंड होते हैं। और ऐसे ही इसके अंदर आप लिख सकते हो कि हम यहाँ पर जीरो डिग्री के इक्वल थीटा को क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि कॉट जीरो डिग्री हो या फिर कॉसेक जीरो डिग्री हो, दोनों पर ही वैल्यू क्या है, डिफाइन नहीं है, नॉट डिफाइन है। ठीक है, ये चीज याद रखना जो मैंने आपको ये यहाँ पर लास्ट में जो चीज बताई है। यहाँ पर इस वाली आइडेंटिटी में थीटा कुछ भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, 90 भी, और इन दोनों के बीच का भी। यहाँ पर थीटा कुछ भी हो सकता है, बस क्या नहीं ले सकते हम 90, क्योंकि अगर हमने 90 ले लिया तो वैल्यू फिर डिफाइन नहीं होगी। इस वाली आइडेंटिटी में हम थीटा क्या नहीं ले सकते, जीरो, क्योंकि अगर हम जीरो ले लिए तो उसमें भी वैल्यू डिफाइन नहीं होगी। तो ये हो गई आपकी आइडेंटिटीज। आइडेंटिटीज किस किस वैल्यू पर डिफाइन है, किस पर वैल्यू डिफाइन नहीं है। अब मैं आपको ट्रिक बताता हूँ कि जिससे आपको ये तीनों की तीनों आइडेंटिटी याद रहें। तो अब देखो यहाँ पर इसको याद रखने के लिए आपको क्या करना है, आपको बस पहली वाली जो आइडेंटिटी है, जो आइडेंटिटी मैंने आपको यहाँ पर बताई है, sine square theta plus cos square theta, इस वाली आइडेंटिटी को आपको याद रखना है। कौन सी, sine square theta plus cos square theta equal to one. ये कौन सी आइडेंटिटी हो गई अपनी, फर्स्ट आइडेंटिटी हो गई। अब आपको क्या करना है, एक बार इस वाली आइडेंटिटी को साइन से डिवाइड कर देंगे और एक बार इस वाली आइडेंटिटी को हम कॉस से डिवाइड कर देंगे। जब आप इस आइडेंटिटी को साइन से डिवाइड कर दोगे तो आपके सामने ये वाली आइडेंटिटी बन जाएगी, और जब आप इसको कॉस से डिवाइड कर दोगे तो ये वाली आइडेंटिटी बन जाएगी। देखो कैसे बनेगी, इतनी चीज़ तो याद रख सकते हो, sine square theta plus cos square theta equal to one. तो पहले हम क्या करते हैं, पहले इस इक्वेशन को या इस आइडेंटिटी को हम डिवाइड कर देते हैं किससे, साइन स्क्वायर थीटा से। तो आपके सामने कैसी आइडेंटिटी बनेगी, यही वाली, इसके अंदर आपके सामने आ जाएगा sine square theta upon sine square theta plus cos square theta के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, और वन के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। अब ध्यान से देखना इसके आगे, साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा को अगर आप कैंसिल कर देते हो तो क्या आ जाएगा, वन। तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, वन। अब कॉस अपॉन साइन क्या होता है, तो अगर आपने आइडेंटिटीज वो सॉरी 8.1 वाली जो वीडियो है वो देखी होगी तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि कॉस अपॉन साइन क्या होता है। तो कॉस अपॉन साइन अपना होता है कॉट, ठीक है, इस चीज का मैंने ये प्रूफ भी वहां पर बताया था। तो हम कॉस अपॉन साइन की जगह क्या लिख सकते हैं, कॉट square theta, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर भी है। और उसके बाद one upon sine square theta को क्या लिख सकते हैं, तो आप देखोगे one upon sine square theta को हम वन अपॉन साइन ए को क्या लिख सकते हैं, कॉस ए। तो ऐसे यहाँ पर one upon sine square theta को हम क्या लिख सकते हैं, कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर इसकी जगह पर क्या आ गया, कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो ये वाली आपकी आइडेंटिटी बन गई एक, देखो ये वाली आइडेंटिटी बन चुकी है, one plus cot square theta equal to cosec square theta, one plus cot square theta equal to cosec square theta. तो हमने क्या काम किया, पहली आइडेंटिटी को याद रख लिया और उस आइडेंटिटी को एक बार किससे डिवाइड कर दिया, साइन से। अब दूसरी आइडेंटिटी बनाने के लिए एक बार इसको किससे डिवाइड कर दो, कॉस से डिवाइड कर दो। तो यहाँ पर आप लिखोगे कि हम डिवाइड कर रहे हैं, divide the equation by cos square theta. और जब आप इसको कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड करोगे इस वाली इक्वेशन को, तो आपके सामने ऐसी इक्वेशन बनेगी कि साइन स्क्वायर थीटा के अपॉन में आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, इस वाले कॉस स्क्वायर थीटा के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और वन के अपॉन में भी क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो अब देखो साइन अपॉन कॉस क्या होता है, तो साइन अपॉन कॉस हमने पढ़ा हुआ है, साइन अपॉन कॉस होता है टेन। ठीक है, ये चीज मैंने आपको 8.1 के इंट्रोडक्शन में बताई थी, उसका प्रूफ भी यहाँ पर करके दिखाया था। तो हम साइन अपॉन कॉस को क्या लिख सकते हैं, टेन, और उसके स्क्वायर भी है तो टेन स्क्वायर थीटा। यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा से कॉस स्क्वायर थीटा जब कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, बस वन। और one upon cos square theta क्या होता है, तो वन अपॉन कॉस होता है, देखो अपना कितना, सेक। वन अपॉन कॉस को क्या लिख सकते हैं, सेक। आप यहाँ से भी देख सकते हो, देखो सेक और जो कॉस होते हैं वो एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल, इसीलिए हमने सेक ए को लिख रखा है वन अपॉन कॉस ए। जैसे यहाँ पर आपने क्या करा था, वन अपॉन साइन को कॉसेक लिखा था, क्योंकि साइन और कॉसेक भी एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल। साइन को पी अपॉन एच लिखते हैं, कॉसेक को एच अपॉन पी लिखते हैं। तो ऐसे यहाँ पर वन अपॉन कॉस की जगह पर हम क्या लिख देंगे, सेक स्क्वायर थीटा, और ये बन गई अपनी क्या, तीसरी आइडेंटिटी। तो इसके अंदर आपको क्या करना है, बस पहली आइडेंटिटी को याद रखना है, sine square theta plus cos square theta equal to one. और ये दोनों आइडेंटिटीज कैसे बनाई जाएंगी, एक बार साइन से डिवाइड कर लेना, एक बार कॉस से डिवाइड कर लेना। अगर भूल जाते हो तो ये आपको इस चीज को याद रखना है, ठीक है। वैसे तो आप जब क्वेश्चन करोगे तो आपको ये आइडेंटिटीज अपना आप ही याद हो जाएंगी। ये बन रही ना यहाँ पर one plus tan square theta equal to sec square theta और one plus tan square theta equal to sec square theta. तो ये हो गई आपकी आइडेंटिटीज के बारे में।
तो आप इसे कर लो और एक्सरसाइज के अंदर या फिर एग्जांपल्स के अंदर हमें एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ की भी ज़रूरत पड़ेगी। जैसे हमारे पास आइडेंटिटीज़ होती हैं ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A plus B का whole cube, A minus B का होल क्यूब, तो वो भी हमें पता होनी चाहिए। अगर वो चीज़ें आपको आती होंगी तो फिर आप किसी भी क्वेश्चन में नहीं अटकोगे, क्योंकि उन आइडेंटिटीज़ को भी पता होना चाहिए। जब हम क्वेश्चन करेंगे वहाँ पर मैं आपको वो वाली आइडेंटिटीज़ बताता चलूँगा। फिलहाल आपको ये तीनों आइडेंटिटीज़ कर लेनी है। इन आइडेंटिटीज़ को और किस तरीके से यूज़ करते हैं वो कर लेना है। इनका मैंने आपको प्रूफ भी बता दिया है और साथ में इनकी वैल्यू कहाँ कहाँ पर डिफाइन नहीं है वो बता दिया, और ये टिप्स और ट्रिक्स भी बता दी, ठीक है। और इसका जो प्रूफ है वो प्रूफ आपने देख लिया कि किस तरीके से ये आइडेंटिटीज़ बनी है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो से पहले हम इसके एग्जांपल्स देखते हैं और फिर उसके बाद एक्सरसाइज करेंगे। इसमें अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना।